Welcome to English Baba channel, class six English honeysuckle book से चैप्टर नंबर फाइव है a different kind of school. आज हम करेंगे इसके ncert सॉल्यूशन और question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो चिल्ड्रन क्वेश्चन नंबर वन देखिए। क्वेश्चन नंबर वन में ये क्या कह रहा है, इसने आपको कुछ सेंटेंसेस दे दिए, देख रहे हो, one two three four five six. अब ये आपसे कह रहा है put these sentences from the story in the right order. आपको इन सारे सेंटेंसेस को सही ऑर्डर में लगाना है और उसका एक पैराग्राफ बनाना है, ठीक है। तो सीधे हम इसका आंसर देखते हैं, आंसर क्या होगा। तो पहले ये देखो, ये है क्वेश्चन, ये आपको कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं और जब आपने इनको पैराग्राफ में फ्रेम किया तो आंसर क्या बनेगा, let's go for a little walk, चलो थोड़ा वॉक के लिए चलते हैं। Only you must tell me about things, मुझे कुछ बताओ, ठीक है। I shall be so glad when today is over, मैं बहुत ज्यादा खुश हो जाऊंगा जब आज का दिन खत्म हो जाएगा। The other bad days can't be half as bad as this, तो यहाँ पे वो कह रहा है जो दूसरे बुरे दिन है वो इतने बुरे नहीं हो सकते इसके आधे भी जितना ये वाला दिन है, वाला ये वाला दिन बहुत टफ है। Having a leg tied up and hopping about on a crutch is almost fun, मतलब एक पैर का बंधा होना और क्रच पे, अ, फुदक फुदक के चलना एक फन की तरह है। I guess I don't think I will mind being deaf for a day, अगर मुझे डेफ भी बना दिया जाए तो भी मैं माइंड नहीं करूंगा, at least not much. But being blind is so frightening, लेकिन भाई साहब ब्लाइंड बनना तो सबसे ज्यादा खतरनाक है। तो इस तरह से आप इसको पैराग्राफ को कंप्लीट कर दोगे। Next question, why do you think the writer visited Miss Beam's school? जो राइटर है वो मिस बीम के स्कूल को विजिट करने क्यों आया था आपके हिसाब से? ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि जो मिस बीम थी वो अपने स्कूल में एक अलग तरह की न्यू काइंड ऑफ टीचिंग दे रही थी। वहां पे वो बच्चों को एक दिन ब्लाइंड बनाती थी, है ना, ब्लाइंड का टास्क मिलता था। एक दिन बच्चों को लेम यानी कि लंगड़ा बनना पड़ता था, उनके पैर में रस्सी बांधी जाती थी या कुछ बांध दिया जाता था, ताकि बच्चों के अंदर इनकलकेट हो सके एक ऐसी फीलिंग उन हैंडीकैप लोगों के लिए। तो आंसर देखो, आंसर कैसे लिखोगे। The writer had, the writer had heard आएगा यहाँ, H E A R D, writer had heard a lot about new and unique technique method of Missus Miss Beam's school. Writer ने ना मिस बीम के स्कूल के बारे में बहुत ज्यादा सुन रखा था। उसने क्या सुन रखा था मिस बीम के स्कूल के बारे में कि इस स्कूल में की जो मैडम है ना वो अलग ही तरह से बच्चों को पढ़ाती हैं, उनको कुछ टास्क देती हैं। So he visited Miss Beam's school. ये जो मैंने ब्लू वाला लिखा है ये पूरा का पूरा क्वेश्चन से ही कॉपी किया है। Next question, What was the game that every child in the school had to play? कौन सा गेम था जो हर बच्चे को school में खेलना पड़ता था? एक्चुअली school में ना टर्न बने हुए थे कि एक पर्टिकुलर टाइम बाद एक दिन आपको ब्लाइंड फोल्ड लगा दिया जाएगा, मतलब पूरा दिन आप ऐसे बिताओगे जैसे कि अंधे बच्चे की तरह। एक दिन आपको लंगड़े की तरह चलना होगा और एक दिन आपको इस तरह से बिहेव करना पड़ेगा कि आप सुन नहीं पाते हो। तो ऐसा क्यों होता था उसके school में? सो that बच्चों जो है काइंड बन जाए, है ना, उन लोगों के लिए जो हैंडीकैप है। तो आंसर देखो, every child in the school had to play the role of being blind. एक दिन ब्लाइंड बनना पड़ता था, एक दिन डेफ बनना पड़ता था, एक दिन डम बनना पड़ता था, एक दिन इंजर्ड, इंजर्ड मतलब घायल आदमी जिसकी चोट लग गई हो, और एक दिन उसको लेम यानी लंगड़ा बनना पड़ता था, once in a term. Okay guys, next question, each term every child has one blind day. एक दिन एक ब्लाइंड डे होता था बच्चे का, एक दिन लेम डे लंगड़ा बनना पड़ता था, एंड डैश डैश। तो ये कह रहा है आगे क्या होता था, कंप्लीट द लाइन, आपको लाइन कंप्लीट करनी है। तो लेम डे के बाद हमने कंप्लीट किया और एक दिन इंजर्ड डे बनना पड़ता था और एक दिन डम डे बनना पड़ता था, ठीक है। Which day was the hardest, सबसे ज्यादा हार्ड क्या था? Being blind was the hardest day, सबसे ज्यादा मुश्किल भरा दिन होता था जिस दिन बच्चे को अंधा बनना पड़ता था, उसकी आंखों पे पट्टी बांध दी जाती थी, ठीक है। Because student could collide और फॉल एनी मोमेंट, क्योंकि वो किसी भी चीज से टकरा सकता था, कभी भी गिर सकता था, ठीक है गाइस। चलिए next question, what was the purpose of these special day. ये जो स्पेशल डेज होते थे जिसमें किसी को लेम बनना पड़ता था, किसी को अन, आ, क्या नाम है, डम बनना पड़ता था, किसी को अंधा बनना पड़ता था, इसका पर्पस ये था कि बच्चे ये समझें कि जो हैंडीकैप लोग होते हैं इनकी कितनी परेशानी होती है, ताकि इन, इन लोगों के प्रति, कौन से लोग जो हैंडीकैप हैं, जो अंधे हैं, जो देख नहीं सकते, जो चल नहीं सकते, जो सुन नहीं सकते, बच्चे इन लोगों के प्रति काइंड बने, है ना। तो आंसर कैसे लिखोगे? The purpose of these special days was to make children kind. In days का पर्पस ये होता था कि school में पढ़ने वाले सारे बच्चे काइंड बने, किसके लिए? टुवर्ड्स हैंडीकैप्ड पीपल, कि जो भी सोसाइटी के हैंडीकैप्ड लोग हैं उनकी हमको हेल्प करनी चाहिए। नेक्स्ट, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज ये है match the words and phrases with their meanings. तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं और यहाँ पे दिए हुए हैं इनके मीनिंग, लेकिन अब आपको ये मैच करने हैं कि होम सिक का मतलब क्या होगा, प्रैक्टिकली का मतलब क्या होगा। तो इसका आंसर देखेंगे अब हम लोग। गाइज होम सिक का मतलब होगा वांटिंग टू बी होम। कई बार अगर आप हॉस्टल में गए हो, ठीक है, तो जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं तो उनका बहुत मन करता है यार अब तो मैं घर चला जाऊं, अब तो मैं घर चला जाऊं।
प्रैक्टिकली मतलब ऑलमोस्ट बिल्कुल वैसे ही बिहेव करना जैसे वो मैडम करवाती थी ना, जैसे एक ब्लाइंड पर्सन होता है तो वो ब्लाइंड बनाने के लिए आंखों पे पट्टी बांध देती थी। इट पेन्स मी यानी कि इट हर्ट्स मी, ये मुझे दर्द दे रहा है। अगर कोई आपके चोट लग जाती है, ठीक है, या आपको कोई डांट देता है, मारता है, अप्रिशिएट करना, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग द डिफिकल्टीज, जब आप सामने वाले को अप्रिश-, एक तो होता है अप्रिशिएट का मतलब तारीफ करना, और एक अप्रिशिएट का मतलब होता है कि जब आप सामने वाले ने जो काम किया और वो बहुत मुश्किल भरा काम था, उसकी मुश्किलों को आप समझते हो। थॉटलेस मतलब जिस पे आप ध्यान ही नहीं देते, नॉट वेरी केयरिंग, ठीक है। एक्सरसाइज, अगर आपको गाइस मजबूत होना है लाइफ में, या जो मैडम थी स्कूल की वो बच्चों को एक टेस्ट देती थी उनकी स्ट्रेंथ चेक करने के लिए, कभी उनको ब्लाइंड बनाती थी, कभी उनको लेम बनाती थी। रिलीफ, अब वेलकम चेंज। अब सपोज करो आप ट्रेवलिंग कर रहे हो, आठ घंटे से लगातार आप एक ही जगह पे बैठे हुए हो और अचानक से आपका डेस्टिनेशन आ जाए, आपका घर आ जाए या आपका नानी का घर आ जाए, तो आपको एक रिलीफ मिलता है, चलो यार थैंक गॉड भगवान। अब वेल एक बहुत रिलीफ। घैसली का मतलब होता है टेरिबल, बहुत गंदा, बहुत ही खराब। अब चिल्ड्रन ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि ये जो कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं ये चार, इनको reword these lines from the story, मतलब ये कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इनको आपको अपनी लैंग्वेज में बना के लिखना है। तो पहला क्वेश्चन देखेंगे, I had heard a great deal about Miss Beam's school. तो वो कह रहा है कि भाई मैंने ना मिस बीम के स्कूल के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था। अब इसी बात को अपनी वर्ड्स में कैसे लिखोगे? The writer had heard a lot, writer ने बहुत सुन रखा था। क्या सुन रखा था? प्रेज। प्रेज मतलब बहुत तारीफ सुनी हुई थी फ्रॉम पीपल, लोगों से, अबाउट मिस बीम्स स्कूल। ये जो राइटर है इसने लोगों से बहुत ज्यादा सुन रखा था कि बहुत बढ़िया तरीका है मैडम का पढ़ाने का, ठीक है। नेक्स्ट गाइज, अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो मैं चिल्ड्रन तीन तक काउंट करूंगा, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, सो दैट आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। Next, Miss Beam was all that I had expected, middle aged, full of authority. अब ये क्वेश्चन नहीं है, इस पार्ट को ये कह रहा है मिस बीम ऐसी ही थी जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था, मिडिल एज थी और फुल ऑफ अथॉरिटी थी। तो इसी बात को हम अपने वर्ड्स में कैसे लिख सकते हैं? The writer found Miss Beam to be a middle aged woman. तो राइटर जब स्कूल में गया तो उसने देखा जो मैडम है वो मिडिल एज, मिडिल एज का मतलब ना तो बहुत यंग कि भाई सत्रह अठारह साल की है और ना ही बहुत बूढ़ी की सत्तर अस्सी साल की, मिडिल एज है ना, अप्रोक्स फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी।
Next, I went to the window which overlooked a large garden. तो राइटर विंडो की तरफ जाता है और विंडो से बाहर क्या देखता है, एक गार्डन को देखता है। तो इस वाली बात को हम अपने वर्ड्स में कैसे लिख सकते हैं, the writer looked out of the window, writer ने विंडो से बाहर देखा, जैसे ये अंकल जी देख रहे हैं यहाँ पे, and saw a large garden, और एक बड़ा सा गार्डन देखा जैसा यहाँ दिख रहा है। We can not bandage the children's mouth, so they really have to exercise their will power. अब एक ऐसा दिन होता था ना, कुछ लोग जो बोल नहीं पाते है ना, जिन जो गूँगे लोग होते हैं चिल्ड्रन, वो बोल नहीं पाते। तो एक दिन ऐसा होता था कि जिस दिन बच्चों को ये टास्क मिलता था कि आज पूरे दिन तुम बात नहीं करोगे, तो वो मैडम ये कह रही है हम बच्चों के मुँह पे टेप नहीं लगाते। क्यों? क्योंकि हम ये देखना चाहते हैं बिना टेप लगाए क्या वो पूरा दिन, आ, इस चीज पे कंट्रोल कर पाते हैं या नहीं। So the children had to use their will power. Will power का मतलब होता है इच्छा शक्ति, कि देखते हैं कौन कितना कंट्रोल कर सकता है, टू कीप क्वाइट, चुप रहने के लिए। चिल्ड्रन, अब ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्या दिया हुआ है, given below a page from a dictionary, look at it carefully, ठीक है। और क्या करना है, आपको एक वर्ड बताना है। इन्होंने एक वर्ड दे दिया घैस्टली, ठीक है, इसका मतलब बताना है। घैस्टली का मतलब होता है टेरिबल, मतलब बहुत बुरा, बहुत खराब। और इसके दो मीनिंग और देने हैं, कॉजिंग फियर मतलब घैस्टली मतलब गंदा सा जिससे तुम्हें डर लगे, या वेरी बैड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इन्होंने कहा find a word meaning a part of the school year. School के एक पार्ट को हम क्या कह सकते हैं भाई, टर्म कह सकते हैं। कहते हैं ना मिड टर्म के एग्जाम आ रहे हैं, एनुअल टर्म के एग्जाम आ रहे हैं, जिसका मतलब है फिक्स्ड लेंथ ऑफ टाइम, ठीक है, या a part of the school year. Next, find a word that means examination. तो एग्जामिनेशन का मतलब तो यार टेस्ट होता है, और टेस्ट का मतलब क्या होता है, to look at something to see if it is correct और नॉट। भाई आप किसी भी चीज का, आपके पापा कार लेने गए तो कार लेने से पहले उसकी एक टेस्ट ड्राइव लेते हैं, लेते हैं कि नहीं, कि भाई कार कैसी है, काम कर रही है। टेस्ट एक वो भी टेस्ट होता है जब हमारी मैडम हमसे क्वेश्चंस पूछती हैं ओरली या रिटन वे में हमको देती हैं, टू आस्क समवन क्वेश्चंस। अब ये कह रहा है नाउ मेक लिस्ट ऑफ, ठीक है, उन वर्ड्स की लिस्ट बनानी है जो टी ई डबल आर से शुरू होते हैं। तो भैया terrace, terrible, terribly, territory, terrify, कुछ भी लिख देना, इसमें से दो तीन लिख देना। Answer, five words that may follow the last word on that. अब ये कह रहा है कि दैट से, दैट के बाद आप क्या-क्या लगा सकते हो, दैट बॉय भी लगा सकते हो, दैट हाउस भी लगा सकते हो, that car, that dog, that question. Okay, Write down your own meaning of the word thank. Thank का मतलब क्या होता है? टू एक्सप्रेस ग्रेटिट्यूड। भाई किसी बच्चे ने आपकी एग्जाम में हेल्प कर दी, आपका पेन नहीं चल रहा था, पेंसिल नहीं चल रही थी, या उसने पेंसिल दे दिया, पेन दे दिया, तो आप उसके लिए ग्रेटिट्यूड शो करोगे। डिक्शनरी में क्या लिखा है? To say we are grateful to someone, है ना, आप उसके ग्रेटफुल होते हो जब कोई आपकी हेल्प कर देता है। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूँगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे मुझे कमेंट में। The writer had heard a lot about Miss dash school. Writer ने इन मैडम के स्कूल के बारे में बहुत सुन रखा था। उन मैडम का नाम क्या था? स्मिता, बीम, रेनी या नन। आप चाहो तो अपने आंसर में ए, बी, सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊँगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.